जय हिंद साथियों, कैसे हो? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं नवोदय प्रवेश परीक्षा 2023 में जो एग्जाम होने वाला है, उन्हीं को ध्यान में रखते हुए कक्षा नाइन्थ का विज्ञान। इसमें मैंने तीन चैप्टर को मिलाकर महत्वपूर्ण जो एमसीक्यू बने हैं उन्हीं को मैंने लिया है। चैप्टर का क्या नाम है? दहन, ज्वाला एवं ईंधन। दूसरा चैप्टर क्या है? संस्कृति, रेशे और प्लास्टिक, फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। इन चैप्टरों से जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बने हैं उन्हीं को हमने लिया है, जो आपके फरवरी 11 फरवरी को आपको एग्जाम होने वाला है, उन्हीं को ध्यान में रखते हुए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। तो यहाँ पर देख लीजिए, यही तीनों चैप्टर हैं, इन्हीं से मैंने लिया है महत्वपूर्ण प्रश्न। दहन, ज्वाला एवं ईंधन, संस्कृति, रेशे एवं प्लास्टिक, फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। सभी जो क्वेश्चन है महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एक में देखिए यहाँ पर, कार्बनिक पदार्थों के अपूर्ण दहन से हो सकता है। कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं उसके अपूर्ण दहन से क्या हो सकता है? पेट रोग हो सकता है, श्वसन रोग, दंत क्षय रोग, मस्तिष्क रोग। तो श्वसन रोग हो सकता है कार्बनिक पदार्थों के अपूर्ण दहन से। चलिए देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए, विस्फोटन से उत्पन्न होता है, यानी कि कोई जो विस्फोटक पदार्थ है उससे विस्फोट होगा तो क्या होगा? ऊष्मा उत्पन्न होगी, प्रकाश उत्पन्न होगा, ध्वनि उत्पन्न होगा, तो ये सभी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा। जब कोई पदार्थ विस्फोट करेगा तो क्या होगा? ऊष्मा भी निकलेगी, प्रकाश भी होगा और ध्वनि भी होगा, तो तीनों होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में, दहन अपक्रिया को रोकने में प्रयुक्त किया जा सकता है O two, H two, C L two, H two O. तो ऑक्सीजन का प्रयोग करेंगे तो क्या होगा? बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, दहन ज़्यादा होगा। एच टू का भी नहीं कर सकते, सी एल टू का भी नहीं क्या कर सकते, यानी कि एच टू ओ यानी कि जल का, जल का उपयोग हम लोग कर सकते हैं दहन अपक्रिया को रोकने के लिए। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर चार में देखिए यहाँ पर, ज्वाला के सबसे कम ताप का क्षेत्र कहलाता है। बताइए ज्वाला का सबसे कम ताप क्षेत्र कौन सा? नीला क्षेत्र कहलाता है, पीला, काला क्षेत्र, ये सभी। तो काला क्षेत्र जो है सबसे कम ताप होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर पाँच में, अगर क्लास समझ में आ रहा हो तो लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच में, दहन में प्रयुक्त ईंधन होता है, कैसा ईंधन होता है? ठोस होता है, द्रव, गैस, ये सभी। बताइए कैसा होता है? तो ये सभी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा इस क्वेश्चन का। इसमें ठोस भी हो सकता है, द्रव, गैस, तीनों। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर छः में यहाँ पर देखिए, और आप लोग बताने की कोशिश भी करिए, हमारे शरीर में ईंधन का कार्य का करता है। हमारे शरीर में जो है ईंधन का कार्य क्या करता है? पेट्रोल, डीजल, भोजन, जल। तो ईंधन का कार्य जो करता है भोजन करता है हमारे शरीर में। बाकी ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा भोजन। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर सात में यहाँ पर देखने की कोशिश करिए क्या है, एक उत्तम ईंधन की विशेषता है। बताइए एक उत्तम उत्तम ईंधन की विशेषता क्या है? वह सुगमता से सुलभ हो, तो ये भी है। सस्ता भी हो, जो ईंधन हो हमारा सस्ता भी हो, वायु में जल सकता हो, जो वायु में जल सकता हो, यानी कि तीनों उपरोक्त सभी, वह सुगमता से सुलभ हो, यानी कि आसानी से पहुँच हो और सस्ता हो, पैसा ज़्यादा कम लगे, ज़्यादा ना लगे पैसा, वायु में जल सकता हो, जो वायु में जल भी सकता हो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर आठ में, निम्नलिखित में से सुगमता से दहन योग्य पदार्थ है, कौन सा है जो सुगमता से दहन योग्य पदार्थ है? लोहा है, ग्लास, कागज, पत्थर। तो कागज है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा। अच्छा आप लोग बताइए कि दहन कितने प्रकार के होते हैं? तो जहान दहन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक दहनशील होता है, दहनशील, और एक क्या होता है आदहनशील। आप लोग लिख लीजिएगा आदहनशील। तो दहनशील में कौन कौन से आएंगे? दहनशील में पेट्रोल हो गया, एलपीजी हो गया, एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, और बाकी आदहनशील में क्या होगा? आदहनशील में हमारा कांच होगा, कांच जलेगा नहीं जलेगा, मिट्टी हो गया, मिट्टी, तो ये सब आदहनशील पदार्थ हैं। चलिए आगे देखते हैं आगे कोई क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नौ में, गर्म कपड़े बनाने के लिए, जो गर्म कपड़े बनाने के लिए ऊन की, ऊन की जगह पर किसका उपयोग किया जा सक होता है? बताइए गर्म कपड़े बनाने के लिए ऊन की जगह किसका उपयोग होता है? पॉलिस्टर का, पॉलीमाइड का, एक्रेलिक का, रेयान का, किसका उपयोग होता है? तो एक्रेलिक का क्या होता है प्रयोग होता है गर्म कपड़े बनाने के लिए। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर दस में यहाँ पर देखिए, निम्न में से प्राकृतिक बहुलक कौन है? बताइए इनमें से कौन सा है जो प्राकृतिक बहुलक है? जूट है, ऊन है, सिल्क है, ये सभी जो ये सभी है ये क्या है? जूट भी हमारा है, ऊन भी है, सिल्क भी, ये तीनों जो है प्राकृतिक बहुलक है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। आगे का क्वेश्चन कौन सा है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह में देखिए यहाँ पर, संश्लेषित रेशों के लिए प्रमुख स्रोत है। बताइए संश्लेषित रेशों के लिए प्रमुख स्रोत कौन सा है? जंतु वसा, पादप से प्राप्त तेल, पेट्रो रसायन, ये सभी।
तो जो पेट्रो रसायन है ये संश्लेषित रेशों के लिए प्रमुख स्रोत है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए यहाँ पर रेयान का स्रोत है, बताइए रेयान का क्या स्रोत है? लकड़ी की लुगदी, पेट्रो रसायन, मोम, जंतु रेशा। तो रेयान के लिए जो प्रमुख स्रोत है लकड़ी की लुगदी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन को। आप लोगों को क्लास समझ में आ रहा है ना? चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में, बताइए समझ में आ रहा है तो बताइए, नहीं समझ में आ रहा है तो भी बताइए। निम्न में से बहुपयोगी पदार्थ है, बताइए कौन सा जो है बहुपयोगी पदार्थ है? बेकेलाइट है, टेफ्लॉन है, मेमलाइन है, मेलामाइन और पॉलीथीन, बताइए कौन सा है? तो मेलामाइन जो है ये है बहुपयोगी पदार्थ है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चौदह में यहाँ पर देखिए पॉलीथीन का एक, पॉलीथीन जो है एक एकलक है, बताइए कौन सा है? एथीन का है, एथेन का है, मेथेन का है, वाइलिन क्लोराइड का है, किसका है? जो एथीन का है पॉलीथीन जो है एकलक है एथीन का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में यहाँ पर देखिए कृत्रिम रेशा कहते हैं, कृत्रिम रेशा किसे कहते हैं? नाइलॉन को कहते हैं, एक्रेलिक को कहते हैं, पॉलिस्टर को कहते हैं, रेयान को कहते हैं। किसको कहते हैं? कृत्रिम रेशा। तो रेयान जो हमारा है एक ऐसा रेशा है, कृत्रिम रेशा है, कृत्रिम। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। अब क्वेश्चन नंबर सोलह में यहाँ पर देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, पैरासूट, रस्सियाँ, ब्रश आदि के निर्माण के लिए उपयुक्त बहुलक है। कौन सा बहुलक है जो पैरासूट, रस्सियाँ, ब्रश आदि के उत्पादन के लिए प्रमुख जो है बहुलक है? बताइए। रेयान है, कपास है, ऑर्लॉन है, नाइलॉन है, कौन सा है? तो जो नाइलॉन है ये पैरासूट, रस्सियाँ, ब्रश से बनाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सत्रह में यहाँ पर देखिए संश्लेषित रेशा, संश्लेषित जो रबड़ है का उदाहरण बताइए। संश्लेषित रबड़ का उदाहरण कौन सा है? ब्यूनायस है, ब्यूनानाइन है, नेफ्रिन है, ये सभी है। तो जो ये सभी है कैसा है? ये भी है संश्लेषित रेशा का रबड़, ब्यूनानाइन भी है, एन भी है, न्यूप्रेन भी है, सभी जो है संश्लेषित रेशा का उदाहरण है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में जूट का रेशा, जूट का रेशा पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? बताइए किस भाग से प्राप्त होता है जूट का रेशा? जड़ से, तना से, फल से, बीज से, किससे होता है? तो जो तना से जूट का रेशा प्राप्त होता है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में देखिए यहाँ पर खरीफ फसल बोया जाता है, बताइए खरीफ फसल कब बोया जाता है? शीत ऋतु में, वर्षा ऋतु में, गर्मी में, इनमें से कोई नहीं। बताइए किसमें बोया जाता है खरीफ की फसल? तो वर्षा ऋतु में जो है हमारा खरीफ की फसल बोया जाता है, वर्षा ऋतु में। किसमें? वर्षा ऋतु में। अब पूछ सकता है महीना, महीना भी पूछ सकता है ना कि महीना किस महीने में बोया जाता है खरीफ की फसल, तो जून जुलाई। आप लोग लिख लीजिए जून जुलाई, जुलाई जो है हमारा इसी महीने में खरीफ की फसल बोई जाती है। अब खरीफ की फसल कौन सी कौन सी है? तो धान हो गया, क्या हो गया? धान, मक्का, सोयाबीन, सोयाबीन हो गया हमारा, कपास हो गया, कपास, और बाजरा भी हो गया, ये आप लोग लिख लीजिएगा बाजरा, और मूंगफली, एक है मूंगफली। तो ये सब जो है हमारे खरीफ की फसल हैं। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बीस में महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, जल में घुलनशील विटामिन है, बताइए कौन सा विटामिन है जो जल में घुलनशील है? Vitamin A D, vitamin E K, vitamin B C, vitamin इनमें से कोई नहीं होता है, कौन सा है? तो विटामिन बी सी जो है ये जल में घुलनशील विटामिन है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही होगा इस क्वेश्चन का। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है वसा में घुलनशील, वसा में घुलनशील, तो आप लोग क्या बताएंगे वसा में घुलनशील? तो कीड़ा है, ट्रिक है ये, ट्रिक क्या है? कीड़ा, के ई डी ए, ये जो विटामिन है vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये सब जो है वसा में घुलनशील हैं। ये ट्रिक क्या कहता है हमारा? ट्रिक कहता है कीड़ा, ट्रिक जो है कीड़ा, इससे याद कर सकते हैं के ई डी ए, ये जो है इसमें जो विटामिन है ये सब विटामिन जो है वसा में घुलनशील विटामिन है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस में यहाँ पर देखिए क्या यहाँ पर इक्कीस में two four D, two four D एक है, क्या है? कीटनाशक है, एंटीसेक्टिसाइड है, कवकनाशी है, खरपतवार नाशी, बताइए कौन सा नाशी है जो टू फोर डी? तो ये हमारा खरपतवार नाशी है। क्या है? खरपतवार नाशी टू फोर डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन, आगे का क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन यहाँ पर देखिए जैविक खाद है, बताइए जैविक खाद क्या है? कार्बनिक पदार्थ है, अकार्बनिक पदार्थ, ये दोनों लवण है, क्या है? जैविक खाद। तो हमारा है कार्बनिक पदार्थ, क्या है? कार्बनिक पदार्थ जो है हमारा जैविक खाद है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस में मिट्टी में बीज फैलाने की प्रक्रिया को कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं? मिट्टी में जब हम लोग बीज को फैलाएंगे तो क्या कहेंगे? सिंचाई कहेंगे, जुताई कहेंगे, बुआई कहेंगे, समतल करना कहेंगे, क्या कहेंगे? तो हम लोग बुआई करना, क्या बुआई करना। जब हम लोग मिट्टी में बीज को बोएंगे तो क्या कहेंगे हम लोग? बुआई करना, बोएंगे हम लोग, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस में हमारे भोजन में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है, बताइए हमारे भोजन में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, वसा है, विटामिन है, बताइए क्या है? तो हमारे शरीर में जो भोजन का ऊर्जा है ये क्या है? कार्बोहाइड्रेट है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में देखिए यहाँ पर बीज बोने की आधुनिक विधि है, बताइए बीज बोने की आधुनिक विधि क्या है? कीप द्वारा, सील ड्रिल द्वारा, हल द्वारा, ड्रिलिंग द्वारा। तो हल द्वारा हमारा पुराना हो गया है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सील ड्रिलिंग द्वारा। इसके द्वारा क्या होता है, हम लोग उसमें रख देते हैं, बना होता है ऐसे बना होता है, उसमें रख देते हैं हम लोग बीज को, तो आपस में बोते बोते चला जाता है लाइन लाइन से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में यहाँ पर देखिए, निम्न में से रबी की फसल है, बताइए रबी की फसल कौन सा है? गेहूं है, कपास है, बाजरा है, मक्का है, कौन सा है? तो जो गेहूं हमारा है रबी की फसल है। अब पूछ सकता है एग्जाम में रबी की फसल कब बोई जाती है, तो बोई जाती है, बोई जाती है हमारी शीत ऋतु में। कब? शीत ऋतु में। शीत ऋतु में हमारी रबी की फसल बोई जाती है। अब महीना पूछ सकता है किस महीने में, तो अक्टूबर नवंबर। किसमें? अक्टूबर नवंबर। आप लोग लीजिएगा अक्टूबर नवंबर। अब कौन कौन सी फसल बोई जाता है, तो गेहूं हो गया, चना हो गया, क्या हो गया चना, फसल में हमारे चना आ जाएगी, मटर हो गया, मटर जो ठंडी में बोए जाते हैं यानी कि सर्दी ऋतु में, मटर हो गए, सरसों हो गए, अलसी हो गए, सब जो है रबी की फसल है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में देखिए यहाँ पर, निम्न में से खरीफ की फसल कौन सी है? बताइए इनमें से जो कौन सी फसल जो है खरीफ की फसल है? मूंगफली है, गेहूं है, मटर है, सरसों है। तो ये भी इसी, ये रबी की फसल है, ये भी रबी की फसल है, ये भी रबी की फसल है। जो मूंगफली है हमारा एक ऐसा फसल है, खरीफ की फसल है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। अट्ठाईस में देखिए यहाँ पर, वह द्रव जिससे प्राकृतिक रबड़ बनता है, मिलता है, मतलब वह कहलाता है। बताइए वह क्या, वह क्या कहलाता है? वह द्रव जिससे प्राकृतिक रबड़ मिलता है वह कहलाता है, क्या कहलाता है? फ्लेक्स कहलाता है, लेटेक्स कहलाता है, वल्कनीकृत रबड़, नाइलॉन क्या कहलाता है? तो लेटेक्स कहलाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उनतीस में यहाँ पर देखिए, कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी है। बताइए कपास की खेती के लिए कौन सी उपयुक्त मिट्टी है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, दोमट मिट्टी, चिकनी मिट्टी। तो काली मिट्टी जो है हमारी कपास की खेती इसमें बहुत अच्छी से होती है। कपास का आप लोग याद कर सकते हैं, का से कपास, का से काली, काली मिट्टी में जो होती है कपास हमारी होती है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीस में रबड़ वृक्ष का वह भाग है जिससे लेटेक्स प्राप्त होता है। रबड़ वृक्ष का वह भाग है जिससे क्या होता है प्राप्त? लेटेक्स प्राप्त होता है। किससे होता है? तना से होता है। पत्तियां, जड़, फल, तने की छाल किससे होता है? आप लोग बताइए। तो तने की छाल से जो होती है हमारा रबड़ प्राप्त होता है। एक छूट छूट गया है हमारा, जैसे विटामिन की कमी से कौन कौन सा रोग होता है, तो इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग है? विटामिन ए की कमी से, तो विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी रोग। क्या होता है? आप लोग ले लीजिएगा, ये भी आता है एग्जाम में आपके। इसको हमने रतौंधी, आप लोग लीजिए रतौंधी रोग। और विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होगा? विटामिन आप लोग बताइए, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होगा? तो बेरी बेरी, क्या होगा? बेरी बेरी रोग होगा विटामिन बी की कमी से। ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। विटामिन सी, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होगा? आप लोग बताइए। तो स्कर्वी रोग, क्या होगा? स्कर्वी, स्कर्वी रोग विटामिन बी की कमी से होगा। विटामिन ई की कमी से, विटामिन ई, विटामिन आप लोग लीजिएगा, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होगा? तो विटामिन ई की कमी से जो होगा हमारा बांध्यता रोग होगा। क्या होगा? बांध्यता रोग। आगे देखिए, हो जाएगा विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होगा? विटामिन ई बताएं हम, विटामिन ई की कमी से बांध्यता रोग होगा। और विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होगा? विटामिन डी कौन सा रोग होगा? विटामिन डी की कमी से तो होगा रिकेटस रोग। आप लोग इसे याद कर लेंगे। तो आशा है पूरा क्लास समझ में आया होगा। तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।